जब प्रदेश में पुलिस राज होने की बात की जा रही है ता प्रियाग राज में LIC अधिकारी विमल तिवारी को लापता हुए लगभग 50 दिन हो गए हैं लेकिन पुलिस के हाथ खाली हैं जबकि योगी राज में गुंडा राज के खात्मे का दावा किया जाता रहा है बतादे की प्रियाग राज में पहले भी आपरहंट जैसे मामलों को अंजाम दिया जाता रहा है लेकिन अतिक हमत का गुंडा राज खतम होने के बाद माना जाने लगा था कि अप्रियाग राज लाइसी में डेवलेमेंट ऑफीसर है उन्नीस तारीक को राज साथ बजे उनके एक मेत्र का धर्मेर निशार का बारबर कॉल आ रहा था और उन्हीं के खर उनसे मिलने गए हम और हमारी दोनों बेटियां पुलिस से मिलते रहते पुलिस केती जाज कर रहे हैं जाज कर रहे हैं सरकार से बस यहीं मांग करते हैं कि बस हमारी जो है पती को जल्द से जल्द बूड के लिए नमस्कार आप देख रहे हैं प्रतिका उत्रदेश मेरे साथ आपने सुना हो का प्रयागराज में तक्रीबन पचास दिर होने वाले हैं विमलतिवारी नाम के बिक्ति हैं जो को राज साथ बजे उनके एक मित्र का धर्मेन नशाद का बारवर कॉल आ रहा था और उनी के घर उनसे मिलने गए उसके बाद से उनका कुछ पता नहीं चला है और सोची समझी साजिस के तहत उनको किड़नाइब किया गया है उनकी जान को भी बहुत खत्रा है पुलिस प्र डी जाज कर रहे हैं योगी जी से यही प्रातना करते हैं कि जो है वह कहते बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ हम दोनों भीतियों को लेके परेशान है हमारी बिंती सुने और हमारे पती को जल्द से जल्द भूड के ले आए अपने किसी पे आगोप लगाए है कि हम ने धर् आपके पती आपने उनको आखरी बार का कॉल किया था कॉल हमने साड़े दस बजे किया है फिर उनका कॉल रेसीव नहीं हुआ था तो इस बात की जानकारी आपको किस ने दिया था इस बात की जानकारी धर्मेर निशाथ को जब मैंने कॉल किया उसके बार तो उन्होंने कहा व परामद हुई है तो आपने इसमें पुलिस प्रशासन ने आपकी पुरी मतब की जार है या नहीं बस यहीं मांग करते हैं कि बस हमारी जो है पती को जल्द से जल्द ढूड के लिया है और इनकी पुलिस का इस पे कुछ विसेस कहना नहीं है पुलिस इनको डेली बुलाती है और कैती हैं जाच कर रहे हैं लेकिन आज तक कुछ कोई जो बिक पे इन्होंने आरोप लगाया है विमल की पतनी चेतना ने विमल के ओफिस के दोस्थ धर्मेंदर निशाद पर अपहरण का आरोप लगाया है आरोपी धर्मेंदर के खिलाफ आई पिसे की धारत 346 और 120 बीह में मुकदमा दर्ज किया गया है लेकिन मामले में अभी भी पुलिस के हाथ खाली है